स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, भारत में व्यपगत का सिद्धांत नीति किस ब्रिटिश गवर्नर जनरल द्वारा शुरू की गई थी? A Lord Dalhousie, B Lord Curzon, C Lord Wellesley, D Lord Cornwallis. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए लॉर्ड डलहौजी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। लॉर्ड डलहौजी ने व्यपगत के सिद्धांत की शुरुआत की, जिसका उद्देश्य उन रियासतों पर कब्जा करना था जिनके पास स्वयं का उत्तराधिकारी नहीं था, और इस प्रकार वे सीधे ब्रिटिश नियंत्रण में आ जाते थे। अतः विकल्प ए सही है। व्यपगत का सिद्धांत, इसे शांतिपूर्ण विलय की नीति भी कहा जाता है। इसका प्रयोग 1848 से 56 ईस्वी तक भारत के गवर्नर जनरल रहे लॉर्ड डलहौजी ने किया। डलहौजी का मानना था कि झूठे रजवाड़ों और कृत्रिम मध्यस्थ शक्तियों द्वारा प्रशासन की पुरानी पद्धति से प्रजा की परेशानियां बढ़ती हैं। अतः जनता की परेशानियों को दूर करने के लिए इन रजवाड़ों व मध्यस्थ शक्तियों को कंपनी के अधीन होना चाहिए। इसी मनमाने तर्क को आधार बनाकर उसने सतारा 1848 में, जैतपुर एवं संभलपुर अठारह सौ उनचास में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन में और नागपुर अठारह सौ चौवन में को कंपनी साम्राज्य में मिला लिया। डलहौजी की इस नीति से भारतीय रियासतों में तीव्र असंतोष उत्पन्न हुआ, जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक प्रमुख कारण बना। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, समताप मंडल में ताप समान रहता है एवं इसकी मोटाई ध्रुवों पर सबसे अधिक होती है। दो, कभी-कभी इस मंडल में विशेष प्रकार के मेघों का निर्माण होता है जिसे मुलाव मेघ कहते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। समताप मंडल में ताप समान रहता है एवं इसकी मोटाई ध्रुवों पर सबसे अधिक होती है, अतः कथन एक सही है। समताप मंडल की ऊंचाई वायुमंडल में 18 से 32 किलोमीटर तक है। कभी-कभी विषुवत रेखा पर समताप मंडल का लोप भी हो जाता है। इसमें मौसमी घटनाएं जैसे आंधी, बादलों की गरज, बिजली का कड़कना, धूलकण एवं जलवाष्प आदि कुछ नहीं होते हैं। इस मंडल में वायुयान उड़ाने की आदर्श दशाएं पाई जाती हैं। कभी-कभी इस मंडल में विशेष प्रकार के मेघों का निर्माण होता है जिसे मुलाव मेघ कहते हैं। अतः कथन दो सही है।
अगला प्रश्न है, भारत में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व किस राज्य में मिलता है? A Maharashtra, B Tamil Nadu, C Kerala, D Uttar Pradesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी केरल। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व केरल में है। केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक सड़क घनत्व दिल्ली का है एवं दूसरा स्थान चंडीगढ़ का है। राज्यों में सड़क मार्ग की लंबाई में प्रथम स्थान महाराष्ट्र का है। विश्व का सबसे ऊंचा सड़क मार्ग लेह श्रीनगर मार्ग है जो काराकोरम दर्रे को पार करता है। इसकी ऊंचाई लगभग 3450 मीटर एवं 2006 में इसे राष्ट्रीय राजमार्ग वन डी घोषित कर दिया गया। अतः विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, ईंधन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, अच्छे ईंधन का उष्मीय मान अधिक तथा प्रज्वलन ताप निम्न होना चाहिए। दो, उच्च अपस्फोटन वाले ईंधन उपयोग हेतु अधिक उचित माने जाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। ईंधन वैसा पदार्थ है जो हवा में जलकर बगैर अनावश्यक उत्पाद के उष्मा उत्पन्न करता है, ईंधन कहलाता है। एक अच्छे ईंधन में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। वह सस्ता एवं आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, उसका उष्मीय मान उच्च होना चाहिए, जलने के बाद उससे अधिक मात्रा में अवशिष्ट पदार्थ नहीं बचना चाहिए, जलने के दौरान या बाद में कोई हानिकारक पदार्थ उत्पन्न नहीं होना चाहिए, उसका जमाव परिवहन आसान होना चाहिए एवं उसका जलना नियंत्रित होना चाहिए, उसका प्रज्वलन ताप निम्न होना चाहिए। सभी ईंधनों में हाइड्रोजन का उष्मीय मान सबसे अधिक होता है, अतः कथन एक सही है। ऐसे ईंधन जिनका अपस्फोटन अधिक होता है उपयोग के लिए उचित नहीं माने जाते हैं, अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार विज्ञान संचार में किसी बड़े योगदान हेतु दिया जाता है? ए पुलित्जर पुरस्कार, बी कलिंग पुरस्कार, सी मान बुकर पुरस्कार, डी ग्रेमी बुकर पुरस्कार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी कलिंग पुरस्कार। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। कलिंग पुरस्कार विज्ञान संचार के क्षेत्र में दिया जाता है। ऐसा काम जो आम लोगों की समझ में विज्ञान को आसान कर सके विज्ञान संचार के अंतर्गत आता है। विजेता को दस हजार स्टर्लिंग पाउंड और यूनेस्को का अल्बर्ट आइंस्टीन रजत पदक प्रदान किया जाता है। यह पुरस्कार इस क्षेत्र में उन्नीस सौ बावन से प्रदान किया जा रहा है, अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने ठोस ईंधन से संचालित अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल यानी आईसीबीएम का परीक्षण किया है? ए उत्तर कोरिया, बी इजराइल, सी संयुक्त राज्य अमेरिका, डी यूक्रेन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उत्तर कोरिया। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। ठोस ईंधन मिसाइलें। हाल ही में उत्तर कोरिया ने ठोस ईंधन से संचालित अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल यानी आईसीबीएम का परीक्षण किया। ठोस ईंधन मिसाइलों को प्रक्षेपण से तुरंत पहले ईंधन भरने की आवश्यकता नहीं होती है। इन्हें संचालित करना अक्सर आसान और सुरक्षित होता है और कम उपकरण समर्थन की आवश्यकता होती है। तरल ईंधन हथियारों की तुलना में उनका पता लगाना कठिन है और वे अधिक जीवित रहने योग्य हैं।
ठोस ईंधन प्रौद्योगिकी का कार्य ठोस प्रणोदक ईंधन और ऑक्सीडाइजर का मिश्रण है। एल्यूमिनियम जैसे धात्विक पाउडर अक्सर ईंधन के रूप में काम करते हैं और अमोनियम परक्लोरेट जो परक्लोरिक एसिड और अमोनिया का मिश्रण है, जो सबसे आम ऑक्सीकारक है। ईंधन और ऑक्सीडाइजर एक कठोर रबर जैसी सामग्री से एक साथ बंधे होते हैं और एक धातु आवरण में पैक किए जाते हैं। अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन PM Ujjwala Yojana के तहत महिला लाभार्थी नहीं है? ए, चाय बागान में कार्यरत और काम छोड़ चुकी जनजातियां। बी, मनरेगा मजदूर। सी, द्वीपों और नदी द्वीपों में रहने वाले लोग। डी, वनवासी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, मनरेगा मजदूर। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। निम्नलिखित में से किसी एक श्रेणी से संबंधित वयस्क महिलाएं PM Ujjwala Yojana के अंतर्गत आते हैं। अनुसूचित जाति का परिवार, अनुसूचित जनजाति का परिवार, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, अति पिछड़ा वर्ग, अंत्योदय अन्न योजना, चाय बागान में कार्यरत और काम छोड़ चुकी जनजातियां, वनवासी, द्वीपों और नदी द्वीपों में रहने वाले लोग, एसईसीसी परिवार, चौदह सूत्रीय घोषणा के अनुसार गरीब परिवार। आवेदक की न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। उस घर में कोई अन्य एलपीजी कनेक्शन नहीं होना चाहिए। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय समूह, संगठन, संघ के सदस्यों में ऑस्ट्रेलिया अथवा भारत शामिल नहीं है? ए क्वाड, बी दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ ASEAN, C A U K U S, D Shanghai सहयोग संगठन एस सी ओ। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी क्वाड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। क्वाड सदस्य भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान। दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र संघ आसियान के सदस्य Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। ए यू के यू एस सदस्य ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका। शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान। अतः विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत नहीं आता है? ए, यह चुनाव के संचालन को नियंत्रित करता है। बी, यह भ्रष्ट आचरण और अन्य अपराधों पर अंकुश लगाने संबंधी प्रावधान प्रदान करता है। सी, यह मानहानि के कृत्य से संबंधित है। डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, यह मानहानि के कृत्य से संबंधित है। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन प्रावधान, यह चुनाव के संचालन को नियंत्रित करता है। यह सदनों की सदस्यता के लिए योग्यता और अयोग्यताएं निर्दिष्ट करता है। यह भ्रष्ट आचरण और अन्य अपराधों पर अंकुश लगाने के संबंध में प्रावधान प्रदान करता है। यह चुनाव से संबंधित संदेहों और असहमतियों को हल करने की प्रक्रिया की रूपरेखा प्रस्तुत करता है।
भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ निन्यानवे एवं पाँच सौ। धारा चार सौ निन्यानवे, यह जो कोई या तो बोले गए या पढ़े जाने के लिए आश्रित शब्दों द्वारा या संकेतों द्वारा या दृश्य रूपणों द्वारा किस प्रकार मानहानि हो सकती है से संबंधित है। ऐसे शब्द जिससे व्यक्ति की ख्याति को क्षति पहुंचे या यह जानते हुए या विश्वास करने का कारण रखते हुए ऐसे लांछन लगाता या प्रकाशित करता है जिससे उस व्यक्ति की ख्याति को क्षति पहुंचे, तो तत्पश्चात अपवादित दशाओं के सिवाय उसके द्वारा उस व्यक्ति की मानहानि करना कहलाएगा। धारा 500, इसमें आपराधिक मानहानि के दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के लिए जुर्माने के साथ अथवा बिना जुर्माने के दो वर्ष तक की कैद का प्रावधान है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। बाब अल मंडेब जलडमरूमध्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह अत्यधिक सामरिक और आर्थिक महत्व की जलडमरूमध्य है जो उत्तर पश्चिम में लाल सागर को अदन की खाड़ी और दक्षिण पूर्व में हिंद महासागर से जोड़ती है। दो, यह उत्तर पूर्व में अरब को दक्षिण पश्चिम में अफ्रीकी महाद्वीप से भी अलग करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।